आपने नाशनल सेक्योरिटी सुरक्षा के मामने में बात की तो उसमें काउस को लेकर गाय को लेकर जो लिंचिंग हो रही है कॉंग्रेस पार्टी और बुद्धी जीवी और यहां तक कर कि अब नसीर उद्दीन शाह खुद कह रहे हैं कि मुसल्मान जो है वो अपने आपको महफूज नहीं समझता हिंदुस्तान में और अब इमरान खान कह रहे हैं कि वो भारत के प्रधान मंत्री को सिखाएंगे कि माइनॉरिटी से कैसे सलूक किया जाता है तो आपका स्लोगन था सबका साथ सबका विकास तो अब आब बताईए कि ये इन सेक्यूरिटी मुसल्मानों में क्यूं है और इसके लिए आप एक एमपथी क्यूं नहीं आ रही बीजेपी के लीडर से पहली बात है कि ऐसी कोई भी घटना सब्यस आवाज को सोभान नहीं देती है ऐसी घटनाओं के पक्ष में कभी भी आवाज उठनी नहीं चाहिए ये गलत है सरासर निंदन ये है दूसरी बात है क्या ये 2014 के बाद शुरू हुआ है तो ये समाज के अंदर आई हुई एक कमी का भी परणाम है इस थिती को सुधारने के लिए हम सबने मिलकर के प्रयास करना चाहिए मैं इस सरकार में ये होता है और उस सरकार में वो होता था उस चर्चा को बढ़ाने के पक्ष में नहीं हूँ एक भी गटना हो गलत है ये मेरा स्पस्ट मत है दूसरी बात है कि मात्मा गांदी जो कह रहे थे अचरे मिनो बाजी भावे कह रहे थे भारत के समिधान में जो भावनाओं को प्रगट किया गया है उसका भी आदर करना हम सब की जिम्मेवारी है देश के सभी नागरीकों की जिम्मेवारी है हम दूसरे की भावनाओं का आदर करें तो हमारी भावनाओं को भी रक्षा होती है ये माहुल बनाने में सभी समझदार लोगों ने रोल करना चाहिए तीसरी बात है रहे कि जहां विश्व के सभी संप्रदाय हैं बहुत बड़ी महात्रा में जनसंगया है हरे संप्रदाय की लेकिन इतने प्यार से मल जूल कर के जीते हैं रहते हैं जबकि हम एक ही संप्रदाय में मानने वाले लोग मारने काटने पर तुले हुए हैं ये गल्ब कंट्रीज के अंदर से लिखा हुआ एक मुस्लिम स्कॉलर का आर्टिकल है भारत को गर्व करना चाहिए कि हम सदियों से मिल जून करके जी रहे हैं समाज में घटना नहीं होनी चाहिए लेकिन समाज का जो मुख्य भैबरिक है वो क्या है उसको हमने समझना चाहिए और कोई किसी को हर चुनाव के पहले असमिशना लोगों को दिखने रख जाती है डर लगना चाहता है तो किसी का लोगों का एज़ गाउं था और अठारा जार गाउं को बिली है हम सभागी उजना से आगे बढ़ रहे हैं देश के अंदर चार करोड परिवार ऐसे ध्यान में आए कि जीन के पास बिजली नहीं है हम यह नहीं पूछते कि किस संप्रदाय से हैं वो मंदिर जाता है कि मजजित जाता है कि जीती है हर एक को उससे मुक्ति दिलाने के लिए उजवला योजना तक गैस पहुंचाना चाहिए को किस मजभत के मजभ की माँ है इससे हमारा लेना देना नहीं हर माँ को मुक्ति मिलनी चाहिए हर घर में गैस का चुला पहुंचे उस दिशा में लगे हैं पांच करोड 6 करोड के करीब करीब पहुंचा दिये हैं 8 करोड तक पहुंचाने का लक्ष है और वो भी हम पूरा करके रहेंगे